C.A. पे तो बहस हुआ नहीं ना वो पास हो गया उसके बाद पास कैसे हो गया पार्लामेंट में पूरी बहस करी हैं तो अगर 400 सीट आते तो क्या वो फुल लाइसेंस हो जाता है कि आपके हिसाब से कि जनता ने कहा कि हमने आपको 400 सीट दिये अब आप जो भी देश हित में सम जब जवलाल नहरूजी की पूर बहुमत होती थी इंदीडाजी की होती थी राजीव गांधी को 400 सीट मिल गई तो उस वक्त सब उचित था आप कहते हैं कि यह राजनीतिक नहीं है लेकिन आपके जो राजनीतिक स्पीचर्स हैं तेलंगाना में आपने आपने वाइदे गि पर आजनीतिक कहां से हो गया हम मानते हैं सी ए देश के हित में है इनका अधिकार है इसलिए हमने दिया है पॉलिटिक्स कहा से, वो भी कहना देना चाहिए, अगर आदनितिक फाइदा है तो उनको कौन रोक रहा है पर C.A. पे तो बहस हुआ नहीं, वो पास हो गया उसके बाद पास कैसे हो गया पालामेट में, पूरी बहस करी है तो अगर 400 सीट आते हैं, तो क्या वो फुल लाइसेंस हो जाता है कि आपके हिसाब से, कि जनता ने कहा कि हमने आपको 400 सीट दिये, अब आप जो भी देश हित में समझे, वो गरते जाई है देखे, ऐसे लाइसेंस जिन्होंने उप्योग करें, हमने तो कभी नहीं करें हमने तो जनता ने जब जब आसिरवाद दिया, बड़ी जिम्मेदारी के साथ देश चला है, चाहिए अटल जी होता है, ने रेंद हो है इंदिरा गांदी ने एक बार लाइसेंस का दुरूपयोग किया था, और फिर स्वयम चुना वहर गई थी तो इसका भी मिके निजम पड़ा है ना, जो लाइसेंस का दुरूपयोग करेगा, उसका भी मिके निजम है, हमारे पांच साल के बाद पब्लिक के सामने जाना है, यहां समाप नहीं हो जाता है यह आप कह रहे हैं, लेकिन जैसे फॉरेन मीडिया को अगर आप देखें, वो कह रहे हैं कि एक के बाद एक जो आपने किये, चाहिए ट्रिपल तलाक हो, 370 हो, CAA हो एक सेकंड, फॉरेन मीडिया को पूछे उनके देश में ट्रिपल तलाक है क्या नहीं है, उनके देश में मुसलिम परसनल लो है क्या, उनके देश में एक भी स्टेट में 370 जैसा प्रोविजन है क्या पर हमारे में हिंदू लो भी तो है, सक्सेशन लो है, इसका नाम हिंदू लो है, वो देश का नागरिक कानूनी है फिर मैं उसी सवाल पर आती हूँ, चाहे CA हो, UCC हो, या 370 हो, ट्रिपल तलाक हो, ये सब आप, आपकी मजॉरिटी की वज़े से, ये सब स्मूदली हो गया अगर आप 400 लेके राते हैं, तो फिर तो कुछ होरी हो सकता है, इन दे सेंस की प्रियांबल तक आप बदल सकते हैं, सोशलिजम हटा देंगे, सेक्यूलरिजम हटा देंगे ये सारी चीजे बहुत सोच समझ कर बनाई गई हैं, तो मुझे बताइए कि जब जवलाल नहरुजी की पून बहुमत होती थी, इंदीडाजी की होती थी, राजीव गांधी को 400 सीट मिल गई, तो उस वक्त सब उचित था, नहीं था ना, इसलिए तो उन्हें हटा दिया गय इस देश के प्रधान मंतरी के पास, दस साल का एक ग्रेड पास्ट रेकोर्ड है और पचीज साल का प्लानिंग है, पचीज और साल? पचीज साल का प्लानिंग उन्होंने बनाया है कि 15 अगस्त 2047 को भारत पून विक्सित भारत होगा, और उन्होंने पहली बार सरकार की मद देश के 130 करोड लोगों को आहवान लेकर संकल्प करा है कि सभी लोग जुटे है और ये 25 साल भारत को महान बनाने के 25 साल है और मुझे बड़ा घर्व है कि मेरे नेता के आहवान पर पुरा देश आज इस संकल्प से संकल्पित होकर अमरुत काल के लिए तयार होकर खड़ा है इसके साथ साथ इस देश में गुड गवर्ननस इस देश के अर्थ तंत्र को दुनिया के प्रमुखर तंत्रों में सुमार करना दुनिया भर के टेक्नोलोजी और आरेंडी के लिए प्रेट्फरम बनाना भारत को मैनुफेक्चरिंग का हब बनाना भारत को हरक्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाना, इस देश की सिक्सा वेवस्ता को दुनिया के साथ और दुनिया से आगे ले जाने का प्रयास करना, ये सारी चीजे हमने करी हैं.